So welcome back anime fans आज इस वीडियो में मैं एक्सप्लेन करने जा रही हूँ demon slayer का season one and episode seven so without wasting any time let's start so episode के स्टार्ट में जब वो डीमन टेंजरो पर अटैक करता है, तब नेजुको अपने बॉक्स से बाहर आ जाती है और उस डीमन को किक करती है। फिर वो उन दोनों डीमन में से एक की तरफ़ बढ़ती है और उस पर अटैक करती है बट इससे पहले कि डीमन को वो किक कर पाती, डीमन अपने पोर्टल में चला जाता है। देन नेजुको दूसरे डीमन की तरफ़ बढ़ती है बट टेंजरो उसे मना करके अपने पास बुला लेता है। फिर नेजुको टेंजरो की तरफ़ बढ़ने लगती है बट बीच में एक डीमन आ जाता है जो उस पर अटैक करता है बट नेजुको उसे डोज कर लेती है, जिसे देखकर टेंजरो समझ जाता है कि अब नेजुको क्योंकि एक डीमन बन चुकी है, अब वो इतनी कमज़ोर नहीं रही कि अब टेंजरो को उसकी हिफाजत करनी पड़े। देन टेंजरो ये सोचता है कि अगर मैं नेजुको को इन दोनों को प्रोटेक्ट करने का बोलूँ तो मैं अपने अटैक्स पर अच्छे से फोकस कर पाऊँगा। अब वो ये सोच ही रहा होता है कि तभी एक पोर्टल बनने लगता है टेंजरो के नीचे से और टेंजरो जंप करके फ़ौरन अपने आप को बचा लेता है। तभी एक और डीमन पोर्टल से निकलता है और फ़ौरन नेजुको पर अटैक कर देता है। पर डीमन होने की वजह से उसके रिफ्लेक्सेस बहुत स्ट्रॉन्ग हो चुके थे, जिसकी वजह से वो उसे डोज कर पाती है। अब इसी सब के बीच टेंजरो ये फैसला करता है कि वो ये सब कुछ नेजुको पर छोड़कर ख़ुद उस पोर्टल के अंदर चला जाएगा। अब वो नेजुको से कहता है कि मैं इन दोनों को तुम्हें देता हूँ कि तुमने इनकी हिफाजत करनी है एंड मैं जानता हूँ कि तुम ये कर सकती हो। देन नेजुको उस पर हाँ पे सर हिलाती है एंड देन टेंजरो उस पोर्टल के अंदर चला जाता है। उस पोर्टल के अंदर टेंजरो उन तमाम मासूम लोगों के कपड़े वगैरह देखता है जिनको उन डीमंस ने मार दिया था। अब इस सबको देखकर टेंजरो को बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है और वो अपने में ही सोच रहा होता है कि इन्होंने कितने लोगों को मार दिया है। अब वहीं दूर खड़े वो डीमंस ये सोच रहे होते हैं कि इस लड़के ने पोर्टल के अंदर आके बहुत बड़ी गलती कर दी है, क्योंकि ये हमारा इलाका है तो हमें यहाँ पर ज़्यादा बेनिफिट्स हैं और इसके लिए यहाँ पर सांस लेना ही मुश्किल होगा। ज़्यादा से ज़्यादा कितनी देर रुक जाएगा यहाँ पर और मूवमेंट भी मुश्किल होगी। देन हम टेंजरो को देखते हैं जिसके ऊपर वही दो डीमंस अटैक करते हैं और टेंजरो ये सोचता है कि तुम मुझे अंडर एस्टिमेट नहीं कर सकते क्योंकि जहाँ मैंने ट्रेनिंग ली है यानी माउंट सागरी, वहाँ टॉप पर इतनी थिन एयर होती थी कि सांस लेने में बहुत ज़्यादा मुश्किल होती थी। कोर्स जितनी हाइट होगी, इतना एटमॉस्फेरिक प्रेशर कम होगा और हमारे लंग्स के अंदर एटमॉस्फेरिक प्रेशर ज़्यादा होगा तो हमें सांस लेने में ऑफकोर्स मुश्किल होगी। तो टेंजरो अब ये सब कुछ देखकर प्रैक्टिस कर चुका था, उसने इतना सब कुछ झेला तो अब उसे काफ़ी प्रैक्टिस हो चुकी थी थिन एयर में भी ब्रीथ करने की। और टेंजरो को एक और भी फ़ायदा था बिकॉज़ अब टेंजरो वाटर ब्रीथिंग टेक्निक का इस्तेमाल करता था तो अंडर वाटर उसकी टेक्निक्स और ज़्यादा ईजिली परफॉर्म हो सकती थी। और टेंजरो को अब कुछ खास नहीं करना था, बस उसे वेट करना था कि वो डीमंस उसके पास हैं अटैक करने के लिए और ओपनिंग थ्रेट उसे जैसे ही दिखाई देगा वो एक ही ब्लो में दोनों डीमंस को मार देगा। तो अब टेंजरो ऐसा ही करता है, वो उन दोनों डीमंस के लिए वेट करता है और जब वो दोनों डीमंस उसके करीब आते हैं अटैक के लिए तो टेंजरो बस स्टिल खड़ा होता है और उनकी सेंट से वो ओपनिंग थ्रेट ढूंढ रहा होता है और जैसे ही वो थ्रेट मिलता है तो वो अपनी वाटर ब्रीथिंग टेक्निक की सिक्स्थ फॉर्म को यूज़ करते हुए उन दोनों को मार देता है। टेंजरो उस डीमन से एक क्लॉथ ले लेता है एंड उसके बाद वो उस पोर्टल से बाहर निकलने लगता है क्योंकि अब उसके लिए उस पोर्टल में सांस लेना काफ़ी मुश्किल होने लग गई थी क्योंकि उसने काफ़ी टाइम तक बर्दाश्त कर लिया था।
देन हमें ऊपर का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर नेजुको और वो डीमन फाइट कर रहे होते हैं। अब नेजुको काफ़ी ज़्यादा पावरफुल होती है बट डीमन समझ जाता है कि ये पावरफुल तो है बट इसके पास कोई स्किल नहीं है, यानी इसके पास कोई स्ट्रेटजी नहीं है फाइट करने की, तो डीमन उसको ओवर पावर करने की कोशिश कर रहा होता है बट नेजुको स्टिल जीत रही होती है। तो वो डीमन ये सोचता है कि उस लड़के ने इसको बहुत ज़्यादा ब्लड दिया होगा जिसकी वजह से ये इतनी स्ट्रॉन्ग है। अब वो डीमन अपने पोर्टल में जाने की कोशिश करता है बट नेजुको उसे जाने नहीं देती क्योंकि नेजुको अब काफ़ी ज़्यादा फास्ट हो चुकी थी। तो अब नेजुको के पास क्योंकि कोई स्ट्रेटजी वगैरह तो थी नहीं फाइट करने के लिए, तो डीमन आसानी से उसके नेक्स्ट मूव को प्रिडिक्ट कर लेता है और उसके सर पर अटैक करता है एंड नेजुको के सर से खून निकलने लग जाता है। अब वो डीमन मारने ही वाला होता है नेजुको को कि वहाँ पे फ़ौरन टेंजरो आ जाता है और उसका हाथ काट देता है। देन टेंजरो उसके बाद उस डीमन का दूसरा हाथ भी काट देता है ताकि वो डीमन अटैक ना कर पाए। उसके बाद टेंजरो उस डीमन से पूछता है कि तुम्हें पता है तुम्हारे से ना जले हुए या ऑयल की स्मेल आती है और तुम मुझे ये बताओ कि तुमने कितने लोगों को ऐसे मारा है। तो वो डीमन रीज़न क्या देता है लोगों को मारने का, कहता है कि जो वुमेन होते हैं ये अगर ज़्यादा अरसा ज़िंदा रहे तो इनका टेस्ट वियर्ड हो जाता है। आई I mean mean, क्या रीज़न है इसके पास मारने की, पर्सनल अटैक है ये तो। अच्छा, उसके बाद टेंजरो उसके मुंह को काट देता है। Well done Tanjiro. Then Tanjiro उस डीमन से पूछता है कि तुम मुझे ये बताओ कि तुम मुज़ान kubitsuji के बारे में क्या जानते हो। अब ये पूछते ही तो डीमन को विजन्स आने लगते हैं जिसमें मुज़ान उसे चुप रहने का कह रहा है। अब जो डीमन होता है वो बहुत ज़्यादा डर जाता है, इवन इतना डर जाता है कि बोलते हुए उसकी आवाज़ कांपने लग जाती है और वो टेंजरो से यही कहता है कि मैं तुम्हें कुछ नहीं बताऊंगा, कुछ नहीं बताऊंगा। देन उसे अगेन विजन्स आते हैं जिसमें मुज़ान उसे कह रहा होता है कि तुमने मेरे बारे में किसी को नहीं बताना और अगर तुमने कुछ भी बोला तो मैं तुम्हें मार दूंगा और ये बात याद रखना कि मैं तुम्हें हर वक्त देख रहा हूँ। तो वो डीमन काफ़ी ज़्यादा डरता होता है मुज़ान से क्योंकि मुज़ान तो ऑफकोर्स डीमन किंग है ना यार, जो demon slayer नहीं भी देखता उसको मुज़ान के बारे में पता होगा। अब क्योंकि वो डीमन इतना ज़्यादा डरा होता है तो अब वो टेंजरो को कुछ नहीं बताता, वो बदले में क्या करता है अपने हाथों को दोबारा रीजनरेट करता है और टेंजरो पर अटैक कर देता है। अब टेंजरो के पास और कोई ऑप्शन नहीं होता, उसे मजबूरन उस डीमन को काटना पड़ जाता है, मीन्स उसके सर को काट देता है। अब यहाँ पे मैंने एक बात नोटिस की कि अटैक ऑन टाइटन में भी टाइटन्स की वीक स्पॉट उनकी नेक थी और demon slayer में भी डीमंस की वीक स्पॉट उनकी नेक है। आई मीन इस तरह इन डीमंस और टाइटन्स की वीक स्पॉट को सिमिलर रखने के पीछे कोई कहानी हो सकती है, मैं ये सोच रही हूँ, अब पता नहीं। अब टेंजरो काफ़ी ज़्यादा सैड हो जाता है क्योंकि वो फिर से मुज़ान के बारे में कुछ भी पता नहीं कर पाया। अब जब वो पीछे मुड़ के नेजुको को देखता है तो वो क्या देखता है कि नेजुको ज़मीन पर गिरी हुई है, मीन्स वो अपने आप को हील करने के लिए उस वक्त सो रही होती है। देन वो नेजुको को बॉक्स में डालता है और काज़ुमी के पास जाता है और कहता है कि क्या तुम ठीक हो। तो काज़ुमी कहता है कि मेरी फ़ियांसे मर गई है, मैं कैसे ठीक हो सकता हूँ। तो टेंजरो उसे कहता है कि तुम जितने भी लोगों को अपनी लाइफ में मरते हुए देखोगे ये मैटर नहीं करता, तुम्हें फिर भी जीना तो पड़ेगा ना। तो काज़ुमी उसका कॉलर पकड़ लेता है और कहता है कि तुम जैसे बच्चे को क्या पता होगा। तो टेंजरो उसकी तरफ स्माइल करता है तो काज़ुमी उसका कॉलर छोड़ देता है। उसके बाद टेंजरो उसे वही कपड़ा देता है जो उसने स्वैम पोर्टल के अंदर उस डीमन से लिया था और काजुमी से कहता है कि उम्मीद है इसके अंदर तुम्हें तुम्हारी फियांसे की कोई लास्ट मेमोरी या निशानी मिल जाएगी। तो जब काजुमी उसे खोलता है तो वो देखता है कि उसके अंदर उसी लड़की की बो या जो भी उसने एक्सेसरी लगाई होती है वो होती है, जिसे देखकर वो बहुत ज़्यादा रोने लगता है। Then टेंजरो वहाँ से जाने लगता है तो काजुमी को ऐसा लगता है कि क्या पता ये लड़का भी इस सबसे गुजर चुका है। Then उससे बहुत ज़्यादा अफसोस होता है और वो टेंजरो से सॉरी बोलता है। Then टेंजरो उसे बाय कहता है तो काजुमी उसके हाथों को देखता है और कहता है कि ये सोचता है मीन कि ये हाथ जो है ना, ये किसी नॉर्मल लड़के के नहीं लगते, ये हाथ काफ़ी सख्त ट्रेनिंग के बाद ऐसे हाथ हो जाते हैं। Then टेंजरो उसे छोड़ के वहाँ से चला जाता है। अब वो थोड़ा चला ही होता है कि एक क्रो आता है जो उसको नेक्स्ट मिशन लेकर आता है और कहता है कि तुम्हें अब असाकुसा टाउन में जाना है, जहाँ पर यह अफवाह है कि वहाँ पर एक डीमन घूम रहा है तो तुम्हें उसे ढूंढना है। तो टेंजरो पहले तो काफ़ी मना करता है यार कि मैंने अभी अपना मिशन ख़त्म किया और अगेन एक मिशन आ गया, बट उसे मजबूरन जाना पड़ता है। Then scene shift होता है और अब टेंजरो उस टाउन में पहुंच चुका है और टेंजरो उस सिटी को देखकर काफ़ी ज़्यादा हैरान हो जाता है बिकॉज उसने फ़र्स्ट टाइम ऐसी सिटी देखी थी कि रात के वक्त भी इतनी ज़्यादा ब्राइटनेस थी कि ऐसा लग रहा था दिन है। देन वो नेजुको को लेकर इधर उधर घूमता है सिटी में और उसको एक शॉप मिलती है जो जहाँ पर एक बंदा उडोन बेच रहा होता है। अब उडोन एक जापानीज़ डिश है जिसमें नॉर्मल साइज से थोड़े थिक नूडल्स होते हैं जो कि वीट फ्लोर से बने होते हैं एंड ब्ला ब्ला ब्ला। देन वो शॉपकीपर से कहता है कि मुझे तुम नूडल्स बना कर दो। देन वो शॉपकीपर उसे नूडल्स बना के देते हैं एंड टेंजरो को वही स्मेल आती है जो उसे अपने घर से आई थी एंड उसके हाथ से वो नूडल्स भी गिर जाते हैं और वो वहाँ से खड़ा होता है एंड उस सेंट को फॉलो करते करते काफ़ी क्राउड में से एक आदमी का जाके शोल्डर पे हाथ रख देता है और वो आदमी और कोई नहीं मुज़ान kubitsuji होता है। अब जैसे ही वो पीछे मुड़ के देखता है तो टेंजरो अपनी स्वॉर्ड पे हाथ रख देता है अटैक करने के लिए, बट जैसे ही वो स्वॉर्ड निकालने वाला होता है एक लड़की होती है जो उसे डैडी कहती है, मीन्स उसकी बेटी भी है। एंड then देन वहाँ पर एक वुमन आती है जिसको वो बच्ची अपनी मोमा यानी मोमी कहती है। तो टेंजरो ये सोचता है कि ये लड़की और जो बच्ची है इन दोनों से तो ह्यूमन सेंट आ रही है, तो क्या इन्हें नहीं पता चल रहा कि जो इनके साथ है वो एक ह्यूमन नहीं डीमन है जो कि ह्यूमंस को ही खाता है। तो अब वो ये सब सोच रहा होता है कि इसमें मुज़ान क्या करता है, साथ से जो एक आदमी गुजर के जा रहा होता है उसके पीछे से अपने नाखून से अटैक करता है, तो उसके, अ, वो जो लड़-, इंसान होता है अब वो भी एक डीमन बन गया था और वो एक लड़की पर अटैक कर देता है और वो लड़की काफ़ी ज़्यादा चीख रही होती है। इसी के साथ ये एपिसोड यहीं पे एंड हो जाती है।
Run.